नमस्कार, मैं डीजी और आपका स्वागत है गप्शप निउस में कुरोना महमारी के संकट के दौर में सुखत तस्वीरे भी नजर आ रही है वुपाल से गुजरती एक गाड़ी में सवार तीन महिने की बच्चे की भूप को मिटाने के लिए रेलवे सुरक्षाबल के जवान ने दूद का पैकेट बच्चे की मा तक पहुचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी इस घटना करम के वीडियो को रेल मंत्री पियोश गोयल ने अपने ट्विटर पर साजा करते हुई लिखा है कि एक हाथ में राइफल और एक हाथ में दूद किस तरह भारतिय रेलवे ने उसेन बोल्ट को पच्चाड़ा वाक्या भूपाल के रेलवे स्टेशन का है जा करनाटक से बेल गाउं से गोरकपुर्श रमिक ट्रेन जा रही थी इसमें साफिया अपने तीन मा की बच्ची के साथ सफर कर रही थी जब गाड़ी में सवार हुई तो बच्ची के लिए दूद रखना पूल गई बच्ची दो दिन से भूकी थी भूपाल रेलवे स्टेशन पे आरपीफ जवान इंदर सिंग यादव को साफिया ने बच्ची के लिए दूद लाने का आगर किया इंदर स्टेशन के बहाद दूद लेने कया जब लोटा तो गाड़ी चल दी थी इंदर उस कोच की तरफ दोड़ा जिसमें साफिया सवार थी वे अपने कोशिश में काम्याब रहा एक हाथ में राइफल और दूसरे में दूद लिए इंदर की भागते होई तस्वीर प्लैटफॉर्म पर लगे सीसी टीवे में कैद हो गई इंदर की ये कोशिश जरुरतमंत की मदद का संदेश देने वाली है